कोरुना वायरिस से बच्टे के लिए हर 20 मिनिट में हाथ तो धू रहे हैं लेकिन क्या वाकर ही वायरिस खतम हो रहे हैं हलो गाइज एन्विटी देख रहे हैं आप बेरिया निफ्रिटी के साथ आज इस विडियो में बताएंगे हाथ धूने के सही तरीके के बारे में कि इसमें कौन सा रॉकेट साइंस हैं अनफॉर्शेने लिग रॉकेट साइंस ना सही लेकिन हाईजेन साइंस है The fact is, no matter, आप अपने हाथों को हर 20 मिनिट में धूए या 10 मिनिट में, लेकिन अगर आप मुन को छीख तरीके से साथ नहीं किया, तो बहुत सारी चांसे हैं कि वो वाइरिस बही रह जाए और आपको नुपसान पहुंचाए। आपको डरा नहीं रहे, बस सही तरीका बता रहे हैं, तो इस वीडियो को देखकर आप भी चेक कीजिए कि आप चीख तरीके से हाथ धो रहे हैं या नहीं, कोई ऐसा स्केप तो नहीं है, जैसे आप बिस कर रहे हैं। हानवाश से पहले किस भी तरह की जूर्जी को निकाल दें। इसके बाद हाथों को अच्छी तरीके से गीला करें। ध्यान रखें कि आप वाटर टापको ना चुएं। हाथों को कुछ दूरी पर रखें। इसके बाद जरूरी मात्रा में हानवाश लें। इस दौराग बोशिश करें कि नल की स्पीड कम रखें ताकि पानी बचाया जा सके। हाथों को कम से कम 20 सेकिंद्स तक साफ करें। हाथों को अच्छी तरीके से रखड़ें ताकि ज्यादा से ज्यादा छाग बन सके। अब दाई हथेली से बाई हथेली के पीछे बाला भाग और फिर उंगलियों के बीच के भाग को रखड़ें। ऐसा ही बाई हथेली से भी करें। इसके बाद दोनों हथेलियों को फिर से एक दूसरे के सामने रगड़ते हुए साफ करें, इसके बाद उंगलियों के बीच के भाग को दुबारा रगड़ें अब उंग्लियों के पीछे के हिस्से को साफ करें फिर उन्हें एक दूसरे में इंटरलॉक करते हुए रगरें इसे दूसरे हाथ से भी रिपीट करें इसके बाद दाएं हाथ की मुझ्छी बनाकर बाएं हाथ के अंगूठे को साफ करें और फिर बाएं हाथ की मुठी बनाकर दाएं हाथ के अंगूठे को साफ करें फिंगर टिप्स और नाखुनों को साफ करने के लिए हथेली पर इस तरह से रख कर गोल-गोल घुमाएं इसके बाद चलते हुए पानी से हाथों को अच्छे तरीके से धोएं धोने के बाद अपने हाथ सुखाना ना भूलें इसके लिए साफ टौवल या टिशू पेपर का यूज़ कर सकते हैं यदे टाप आटोमाटिक नहीं है तो इसे दोबारा हाथ मसे छूने से बचे बंद करने के लिए टिशू पेपर का उप्योग करें अब आपकी हाथ साफ और सुरक्षित हैं